हेलो दोस्तों, KK HindiGyan YouTube चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे YouTube स्टूडियो की। YouTube स्टूडियो को कुछ लोग YouTube creator studio भी बोलते हैं। ये क्या है, इसके बारे में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो यहाँ आप देख रहे हो ये youtube चैनल का जो चैनल आर्ट है, वहाँ पे उसके नीचे दो लिंक है, राइट, कस्टमाइज चैनल और studio, sorry YouTube studio. YouTube studio पर क्लिक करोगे तो ये बीटा वर्जन करेंटली है, बहुत ही जल्दी youtube वाले इसका फाइनल वर्जन भी लॉन्च करेंगे। तो यहाँ देख सकते हो YouTube स्टूडियो का ये डैशबोर्ड है, ऑटोमेटिकली डैशबोर्ड सेलेक्टेड है, जहाँ कुछ डिटेल्स है लाइक करंट सब्सक्राइबर्स कितने हैं, लास्ट 28 डेज में वॉच टाइम क्या हुआ है, व्यूज कितने हैं वगैरह वगैरह। लेकिन ये जो मेरा youtube चैनल है ये काफ़ी न्यू है, इसमें number of subscribers, views, revenue generation, ये सारी चीज़ें बहुत कम है। तो इस, इस डेमो के लिए मैं दूसरा अपना youtube चैनल चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं साइन आउट करता हूँ और मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। फिर ये देख रहे हो के के जावा ट्यूटोरियल्स, ये मैं के के जावा ट्यूटोरियल्स मेरा दूसरा चैनल है जिसमें अच्छा खासा सब्सक्राइबर है, रेवेन्यू है, सारे डेटा है सफिशियंट दिखाने के लिए इस डेमो के लिए। तो ये मैं के के जावा ट्यूटोरियल्स पे लॉगिन हो गया। यहाँ पे आपको क्लिक करना है यूजर आइकन पे, फिर आपको क्लिक करना है क्रिएटर स्टूडियो पे। क्रिएटर स्टूडियो पे जैसे ही क्लिक करोगे आप तो यहाँ रीच कर जाओगे, राइट। तो यहाँ पे आप देख रहे हो टॉप में YouTube studio बीटा, मतलब बीटा वर्जन अभी है, अभी भी ये स्टिल बहुत सारे इसमें डेवलपमेंट चल रहे हैं, फाइनल वर्जन youtube वाले ने रिलीज नहीं किया है। लेकिन इस, इसके बारे में हमें पूरी एज if यदि आप youtube क्रिएटर है तो आपके बारे, आपको इसके बारे में पूरी जानकारी होना बहुत जरूरी है, जरूरी है, क्योंकि इसको आप ये कह सकते हो कि ये ऐसा सॉफ्टवेयर है जो वन स्टॉप शॉप की तरह है। यहाँ से आप सारी चीज़ें, सारी डिटेल्स अपने वीडियोस के बारे में आप देख सकते हो। एनालिटिक्स डेटा हो या वीडियोज हो, व्यूज कितने हैं, कमेंट्स क्या है, एनालिटिक्स हर एक मंथ का या पास्ट फ्यू मंथ्स का या पास्ट ईयर्स का क्या है, और भी बहुत सारे सारी डिटेल्स आपको वन स्टॉप शॉप की तरह है, एक ही पेज पे आपको सारी फंक्शनलिटी मिल जाएंगे। वो है आपका YouTube स्टूडियो। तो यहाँ जैसे ही आप YouTube स्टूडियो पे सबसे पहले लॉगिन करते हो तो इसको डैशबोर्ड बोलते हैं। यहाँ देख सकते हो कि बाय डिफ़ॉल्ट डैशबोर्ड सेलेक्टेड है, जिसमें आपका लेटेस्ट वीडियो अपलोड कौन था, था उसका पूरा एनालिटिक्स है वो डिस्प्ले हो रहा है। उसके बाद आइडियाज़ फॉर यू, ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद कुछ न्यूज है लेटेस्ट अपडेट के बारे में। चैनल एनालिटिक्स में करंट सब्सक्राइबर्स कितने हैं, 10,408 है। सब्सक्राइबर कितने हैं, सब्सक्राइबर लास्ट 28 डेज में कितने बढ़े हैं आपको, वो लास्ट 28 डेज में वॉच टाइम क्या हुआ है आपको, व्यूज कितने हुए हैं, रेवेन्यू कितना जनरेट हुआ है, प्लस कुछ वीडियोज के कुछ वीडियोज के व्यूज दिया हुआ है। यहाँ पे बहुत सारी जानकारी है जो डैशबोर्ड पर आपको मिल जाएगी। जब आप नेक्स्ट ऑप्शन है वीडियोज, वीडियोज पे आप क्लिक करेंगे तो आपको सारे वीडियोज के लिस्ट यहाँ डिस्प्ले होंगे। आपको youtube पे जाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे वीडियोज। विजिबिलिटी क्या है, पब्लिक प्राइवेट है क्या है, अनलिस्टेड है, मोनेटाइजेशन इनेबल है या नहीं, किस डेट को आपने अपलोड किया है, व्यूज कितने हैं, कमेंट्स कितने हैं। देखो जिस इसमें कमेंट्स है, नंबर ऑफ कमेंट्स यहाँ डिस्प्ले हो रहे हैं। उसी तरह से लाइक्स डिसलाइक्स कितने हैं, ये सारी चीज़ें हैं, कितने percentage percentage amount of time watch हुआ है, ये सारी डिटेल्स यहाँ पर दिया हुआ है। फिर नीचे आप आएंगे एनालिटिक्स। एनालिटिक्स में आप पूरा एनालिटिक्स देख सकते हो, अपना रेवेन्यू जनरेशन देख सकते हो, करंट मंथ में, पास्ट मंथ में देख सकते हो। अभी करंटली क्या कहता है कि लास्ट 28 डेज का रेवेन्यू आपका दिखा रहा है यहाँ पे, राइट। टॉप वीडियोज क्या है, कौन से वीडियोज है जिसमें मैक्सिमम व्यूज गए हैं, ये ये सारी चीज़ें जो दिया दिया जा रहा है यहाँ देख रहे हो आप, लास्ट 28 डेज का है। ये सारे डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। इसमें आप जैसे आप लास्ट सेवन डेज का देखना चाहते हो तो लास्ट सेवन डेज आप सेलेक्ट कर सकते हो। लेट से आप last six three sixty five days का देखना चाहते हो, लास्ट नाइन्टी डेज का, तो सेलेक्ट कर सकते हो अकॉर्डिंगली। लाइफ टाइम का आप एनालिटिक्स देखना चाहते हो तो भी सेलेक्ट कर सकते हो। ये सारा डिटेल्स यहाँ अवेलेबल है एनालिटिक्स में। फिर आपके कमेंट्स में सारे कमेंट्स देख सकते हो, यूजर ने क्या क्या कमेंट्स किया है अभी तक, वो सारे कमेंट्स आप यहाँ देख सकते हो। रिप्लाई पे क्लिक करके क्या आपने रिप्लाई दिया है वो रिप्लाई, सॉरी यहाँ से आप डायरेक्टली आप रिप्लाई भी दे सकते हो यूजर्स यूजर्स को। यदि आपने रिप्लाई दिया है तो रिप्लाई भी आप देख सकते हो। करंटली आपको youtube पे जाने की ज़रूरत नहीं है, YouTube स्टूडियो से ये सारा रिप्लाई यहाँ पे कर सकते हो, सारे कमेंट्स का रिप्लाई कर सकते हो यहाँ से, और यूजर के कमेंट्स भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये सारा डिटेल्स कमेंट्स में आपको मिलेंगे। फिर आप अदर फीचर में जाते हो तो बहुत सारे फीचर्स है, जैसे प्ले लिस्ट पे क्लिक करके, जैसे प्ले लिस्ट पे आपने क्लिक किया तो ये देख सकते हो विंडो ऑटोमेटिकली न्यू टैब में ओपन हो गया, और आपके जितने भी प्ले लिस्ट है ये यहाँ देख सकते हो youtube पे आके। तो यहाँ से हम प्ले लिस्ट में जा सकते हैं अदर फीचर्स में। फिर लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हो आप, यूजर के साथ लाइव इंटरेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हो। इस तरह से ट्रांसलेशन, ट्रांसक्रिप्शन है, status and features. Status and features बहुत इंपॉर्टेंट है यूट्यूब क्रिएटर के लिए। स्टेटस एंड फीचर्स में डायरेक्टली आपको यहाँ पर कर दिया, जहाँ से बहुत सारे फीचर्स इनेबल और डिसेबल आप कर सकते हो, राइट। फिर यहाँ आओगे तो अदर्स फीचर्स में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे ऑडियो लाइब्रेरी आप यूज कर सकते हो। youtube बहुत सारे audio library free of cost provide करते हैं, तो वो आप ऑडियो वीडियो लाइब्रेरी यूज कर सकते हो, आप यहाँ से ऑडियो लाइब्रेरी यूज कर सकते हो। कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करके अपने चैनल को कस्टमाइज कर सकते हो, राइट। यहाँ तक डायरेक्ट रीच कर गए आप, राइट।
इस तरह से और भी फीचर्स है। अदर अदर फीचर्स में मोर पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आपको यहाँ पे आपको नेविगेट हो जाओगे आप अपने youtube चैनल पे। तो ये ये बहुत ही बहुत ही काम का फीचर्स है। प्लस सेटिंग्स में जाके आप देख सकते हो, सेटिंग्स में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मिलेगा जनरल और दूसरा मिलेगा अदर सेटिंग। अदर सेटिंग्स में आपको बहुत सारे, जैसे एडवांस चैनल सेटिंग में जा जाकर देख सकते हो डायरेक्टली। एडवांस चैनल सेटिंग्स में जाके यहाँ बहुत सारी चीज़ें एडवांस सेटिंग्स आप यहाँ अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हो आप, राइट। तो एडवांस सेटिंग्स में और भी अदर सेटिंग्स में और भी चीज़ें हैं। चैनल ब्रांडिंग कर सकते हो, जैसे चैनल पे आप जो वाटर मार्क है वो वगैरह वो सब ऐड कर सकते हो, यहाँ से डायरेक्टली आप नेविगेट कर सकते हो, राइट। फिर upload defaults, upload default setting कर सकते हो। यहाँ डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स, जैसे आप यहाँ कुछ डिफ़ॉल्ट डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। डिफ़ॉल्ट डिस्क्रिप्शन क्या होता है, जो सारे वीडियोज़ के लिए कॉमन हो। जैसे आप अपने सोशल वेबसाइट्स के लिंक वगैरह शेयर कर सकते हैं। कुछ कॉमन सेंटेंसेस जो सारे वीडियोज़ में आपको कॉमन रहेंगे, जो यहाँ डायरेक्टली आप लिख सकते हैं, ताकि जैसे ही नए वीडियो अपलोड हो तो वो चीज़ वो चीज़ें आपको टाइप नहीं करना पड़े, ऑटोमेटिकली यहाँ टाइप किया हुआ मिल जाएगा। ये सारे और भी और भी सेटिंग्स है, जैसे किस तरह के एड्स वगैरह अलाउ करना चाहते हैं, कमेंट्स अलाउ करना चाहते हैं या नहीं, ये सारे सेटिंग्स यहाँ से आप कर सकते हो। फिर यहाँ जाओगे अदर सेटिंग्स में और भी है, जैसे कम्युनिटी चैनल पे आप डायरेक्टली जाना चाहते हैं, कम्युनिटी चैनल, तो यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके आप जा सकते हो। किसी को कम्युनिटी चैनल का सेटिंग आप चेंज कर सकते हो यहाँ से। बहुत सारी चीज़ें, हर चीज़ यहाँ कर सकते हो। प्लस व्हाट्स न्यू पर क्लिक करके आप कुछ सपोर्ट ले सकते हो। आप youtube सपोर्ट जो लोग हैं, youtube सपोर्ट करने वाले लोग हैं, जो सॉफ्ट जो youtube के एम्प्लॉय है, जो youtube सपोर्ट के लिए काम करते हैं, उससे आप कुछ हेल्प ले सकते हो। यहाँ पे व्हाट्स न्यू क्या क्या न्यू फीचर आ रहा है वो सारा एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ मिल जाएगा इस लिंक पे। इस तरह से फिर आप नीचे आओगे तो सेंड फीडबैक, आप फीडबैक youtube को सेंड करना चाहते हो YouTube YouTube creator studio के बारे में, तो यहाँ आप फीडबैक लिख के और सेंड पर क्लिक करके उन्हें फीडबैक भी दे सकते हो, कैसा लगा आपको फीचर और फ़ायदेमंद है या नहीं, ये सारी फीडबैक आप उन्हें सेंड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप आओ तो यहाँ और यहाँ सेट एज डिफ़ॉल्ट स्टूडियो पर क्लिक करके आप इसको डिफ़ॉल्ट भी सेट कर सकते हो। प्लस यहाँ क्रिएटर स्टूडियो क्लासिक है, यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ देखो एक पॉपअप आता है, राइट। तो यहाँ पॉपअप क्या कहता है, आपको कुछ कर रहा है, thanks for trying out the new experience. आप इसमें से कोई भी चेक बॉक्स को या मल्टीपल चेक बॉक्स को क्लिक करके और स्किप पर क्लिक कर सकते हो। जैसे I have an urgent task and know how to find it creator studio classic, और सेकेंड ऑप्शन है I would need more time to learn how to use it. तो मैं सेकेंड सेलेक्ट कर लेता हूँ और सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। फिर अगली बार आप क्लिक करोगे तो ये पॉपअप सॉरी स्किप पे मैंने क्लिक कर दिया था। तो यहाँ आप फिर से यहाँ पे जाओगे बीटा वर्जन पे, बीटा वर्जन पे मैं फिर से जाता हूँ और क्रिएटर स्टूडियो क्लासिक पे क्लिक करता हूँ।
तो देख रहे हो आपकी बार डायरेक्टली आप यहाँ पर नेविगेट, वो पॉपअप नहीं आ रहा है। सेकेंड टाइम से आप एक बार सेंड कर दोगे चेक बॉक्स करके, तो यहाँ पे क्रिएटर स्टूडियो क्लासिक पे मैं क्लिक किया तो अब वो पॉपअप नहीं आ रहा है, राइट। तो डायरेक्टली आप यहाँ लैंड कर सकते हो। लेकिन ये कमाल का सॉफ्टवेयर है दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है जो वन स्टॉप शॉप की तरह काम करता है। सारे फीचर्स आप, सारे कमेंट्स, सारे number of views, watch time क्या हुआ है, आपके रेवेन्यू क्या हुआ है, क्या क्या हुए हैं, आप यहाँ से youtube के सारे सेटिंग्स, प्लेलिस्ट वगैरह सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हो। ये बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है और एक youtube क्रिएटर के लिए बहुत ही लाभकारी है। तो आई होप कि ये वीडियो से आपको काफ़ी जानकारी मिला हो। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे जो लाइक बटन है वो प्रेस करना ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले YouTube Creator Studio को वो कैसे यूज कर सकते हैं एज ए यूट्यूब क्रिएटर। और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया KK HindiGyan, तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। इस तरह का ज्ञानवर्धक वीडियो मैं हर दिन अपलोड करता हूं अपने चैनल पे, डेफिनेटली आपको इससे लाभ होगा। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ, कुछ अच्छी जानकारियों के साथ। Thank you.